नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम भारत और विश्व के कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में उनका वीकली करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। ये हमारा वीकली करंट अफेयर डिस्कशन का शेड्यूल, आप इसे चेक कर सकते हैं। ये हमारा जीएस की लाइव क्लासेस का शेड्यूल, शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की क्लासेस चलती हैं और छः बजे से आठ बजे तक UPSC की लाइव क्लासेस चलती हैं। आइए देख लेते हैं हमारा आज का Agenda क्या है। हमारे पास आज चार टॉपिक हैं। पहला है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, दूसरा है MIST, इसके बारे में देखेंगे, ये इम्पोर्टेंट है। अंटार्कटिक विधेयक 2022 अभी पारित हुआ है, इसके बारे में देखेंगे। और रूस यूक्रेन खाद्य समझौता हुआ है, इसको देखेंगे। तो आइए चलते हैं हम आज के अपने पहले टॉपिक पर। हमारा आज का पहला टॉपिक है इलेक्ट्रिक वाहन के पुनर्चक्रण से संबंधित। अब ये न्यूज़ में क्यों है इलेक्ट्रिक वाहन का? क्योंकि कॉप 26 के अध्यक्ष और नीति आयोग ने इलेक्ट्रिक वाहनों में प्रयुक्त होने वाली बैटरियों के पुनर्चक्रण के लिए कुछ पहलों का शुभारंभ किया है। अब वो पहले दो पहले हैं मुख्यतः, एक है ई अमृत और दूसरा है A C C advance chemistry cell. ये बैटरी है एक एडवांस है, इसको आगे देखेंगे क्या है। ई अमृत, ई अमृत का इसका फुल फॉर्म है accelerated e mobility revolution for India's transportation. इसको याद रखना है। ई अमृत क्या है? Accelerated e mobility revolution for India's transportation. यह इलेक्ट्रिक वाहनों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ई अमृत कार्यक्रम चलाया जा रहा है कि इलेक्ट्रिक वाहनों पे लोग और आकर्षित हों इलेक्ट्रिक वाहनों की ओर, और ये जो कन्वेंशनल फ्यूल वाले वाहन हैं उनको डिमोटिवेट करने के लिए और इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहित करने के लिए ई अमृत कार्यक्रम चलाया जा रहा है। दूसरा है A C C advance chemistry cell. इस बैट इस सेल के रीयूज पर एक रिपोर्ट जारी की जाएगी कि जो बैटरी हैं उनका रीयूज किया जा रहा है, कैसे किया जा रहा है, और ये रिपोर्ट जारी करेगा एक ब्रिटेन की एक कंपनी है green growth fund technological corporation facility, green growth fund technological corporation facility, इसके द्वारा एक समर्थित होगी ये report. A C C advance chemistry cell battery reuse report UK की कंपनी द्वारा समर्पित होगी। अब देखते हैं ये ए सी सी है क्या। यह एक नई टेक्नोलॉजी है जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करेगी और उस रासायनिक ऊर्जा के रूप में ही उसका भंडारण भी करेगी, और जब आवश्यकता पड़ेगी तो उस रासायनिक ऊर्जा को कन्वर्ट कर देगी वो इलेक्ट्रिक ऊर्जा में। कन्वेंशनल सेल में क्या होता है, जैसे आप एक नॉर्मल सेल देखते होंगे, उसमें क्या होता है कि इसमें रासायनिक रासायनिक चीज़ें भरी होती हैं, रासायनिक ऊर्जा के रूप में बिजली संग्रहित होती है और यह आपको कन्वर्ट कर देता है किसमें, विद्युत ऊर्जा में।
या कि आप जिस, ये जिस डिवाइस में आप लगाते हैं वह आपको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक एनर्जी में। लेकिन इसमें क्या है कि यह रिचार्जेबल बैटरी का एक नया रूप है। एसीसी जो है यह रिचार्जेबल बैटरी का एक नई टेक्नोलॉजी है, जो कि इसको आप चार्ज करेंगे तो वह इलेक्ट्रिक, ये जो रासायनिक फॉर्म है इसमें स्टोर रहा आएगा और जब आपको ज़रूरत होगी तो इसी से आप कोई भी अपना इलेक्ट्रिक वाहन चला सकते हैं या इसको विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर देगा। इसका उद्देश्य क्या है? भारत में बैटरी के पुनर्चक्रण को बढ़ावा देना, प्रोत्साहित करना और बैटरी प्रौद्योगिकी का विकास करना। बैटरी प्रौद्योगिकी में क्या आएगा, जैसे अभी मान लेते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल के एक, एक व्हीकल को चार्ज करने में लगभग कई जो हैं तो उसमें तीन से चार घंटे मिनिमम लग जाता है। अब कोई इतना तो समय रुकेगा नहीं अगर रास्ते में उसका बैटरी डाउन पड़ गई। तो इसमें प्रौद्योगिकी विकास करना कि जितना कम से कम हो जाए, अगर जीरो से पंद्रह मिनट का टाइम तक अगर हो जाता है तो इसके बहुत, इसको बहुत अच्छा इनोवेशन माना जाता है बैटरी प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में। और बैटरी आपूर्ति श्रृंखला तैयार करना, जैसे इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड तो हम प्रोत्साहित कर देंगे, इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोत्साहित कर देंगे, लेकिन अगर उनकी डिमांड पूरी नहीं कर पाएंगे या बैटरी आपूर्ति की डिमांड को पूरी नहीं कर पाएंगे तो उसमें एक कियोस्क उत्पन्न हो जाएगा। तो ये क्या है, बैटरी आपूर्ति की श्रृंखला को भी तैयार करने के लिए ये दोनों इनिशिएटिव काम में आएंगे। ई अमृत और ए सी सी दोनों को मिला के ये सारे उद्देश्य प्राप्त करने की योजना बनाया है नीति आयोग ने। अब पुनर्चक्रण क्यों करते हैं? क्योंकि हमारे पास कच्चा माल सीमित है। ये लिथियम आयन बैटरी अधिकतर यूज कर रहे हैं हम लोग, जो भी बैटरी में यूज कर रहे हैं, मोबाइल में, चाहे आपके मोबाइल में हो, ट्रांसपोर्टेशन में हो, कार वगैरह में, तो लिथियम आयन ही अधिकतर यूज कर रहे हैं। यह लिमिटेड सोर्स है और लिथियम के लिए हम आयात पर भारत की पूर्णतया लगभग आप समझ सकते हैं कि अस्सी से पचासी परसेंट हम लिथियम आयात, लिथियम के लिए आयात पर ही निर्भर हैं। और ये आयात हम कर रहे हैं विकसित देशों से, विकसित देशों से, क्योंकि लिथियम का, लिथियम आयन का निष्कर्षण आसान नहीं होता। इसमें ये गम, इसमें हैवी टेक्नोलॉजी लगती है जो कि विकसित देशों द्वारा ही इसका, इसका लिथियम का उत्पादन किया जा रहा है। भूजल प्रदूषण होता है। भूजल प्रदूषण कैसे, जैसे आपके इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी डाउन पड़ गई है, बैटरी ख़राब हो गई, आपने इसको ऐसे ही फेंक दिया, किसी ऐसे किसी किसी भी स्थान में फेंक दिया, पानी बरसा, उस बैटरी में पानी पड़ा, इसमें जो केमिकल पड़ा होगा यह धीरे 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 जैसे ही ये बैटरी ख़राब होती जाएगी, टूटती जाएगी, इसका जो केमिकल है निकल के भूमि में समाहित होता जाएगा। इससे भूजल का प्रदूषण भी बढ़ेगा। इसलिए हमको पुनर्चक्रण की आवश्यकता है कि कोई फेंके ना, इनको हम फिर से इसमें जो केमिकल कंपाउंड है इनका हम यूज कर सकें।
और इसके खनन से ग्रीन हाउस गैस भी बढ़ेगी। आप देख सकते हैं ग्रीन हाउस गैस बढ़ रही है और खनन करने के लिए अधिकतर जो खदानें होती हैं वो वन क्षेत्र में ही होती हैं, शहरी क्षेत्र में मुश्किल रहता है, मतलब शहरी क्षेत्रों में तो पहले से ही सब ख़त्म कर चुके होते हैं। तो वन क्षेत्रों की भी व्यापक तौर पे कटाई होती है इनके खनिज के खनन से। इन यानी कि आप समझ सकते हैं, इसको कह सकते हैं पर्यावरणीय कारण से खन इसके पुनर्चक्रण की हमको आवश्यकता है। कच्चा माल सीमित है, लिथियम आयन के लिए हम आयात पर निर्भर हैं, भूजल प्रदूषण हो रहा है और पर्यावरण प्रदूषण होता है बैटरी के ओवर यूज से, इसीलिए इसका पुनर्चक्रण जरूरी है। ये देखते हैं ये MIST क्या है, एम I S T. यह म्यांमार, मलेशिया, इंडिया और सिंगापुर ट्रांजिट है। MIST का पूरा नाम Myanmar Myanmar Malaysia India Singapore transit. यह एक सबमरीन केबल सिस्टम है। सबमरीन का मतलब, सब का मतलब होता है नीचे, अंडरनीथ, मरीन का मतलब होता है समुद्र। तो समुद्र के अंदर एक केबल सिस्टम जाएगा। ये आप जानते होंगे इंटरनेट जो चल रहा है वो जनरली इसी से, अभी जब तक स्टार लिंक प्रोजेक्ट व्यापक तौर पर नहीं आ जाता है तब तक अभी इंटरनेट हम लोग जो यूज कर रहे हैं वो समुद्र के नीचे ऑप्टिक फाइबर ही जा रही हैं, उन्हीं से यूज कर रहे हैं। उसी को इम्प्रूव करने के लिए Myanmar, Malaysia, India, Singapore transit एक केबल सिस्टम तैयार किया गया है। इस पर सहमति दी गई है किसके द्वारा, वन मंत्रालय द्वारा। MIST के सबमरीन केबल सिस्टम के लिए तटीय विनियमन क्षेत्र की मंजूरी देने की सिफारिश की गई है और यह केबल 8100 किलोमीटर लंबी होगी। अब इसको देखते हैं कि यह कहाँ से शुरू हो रही है केबल, ये आप इसको देख सकते हैं। इसमें ये सिंगापुर का क्षेत्र सम्मिलित है। एक मिनट कलर चेंज कर लें। सिंगापुर का क्षेत्र इसमें होगा, मलेशिया, मलेशिया में कनेक्ट कर रहा है, थाईलैंड और म्यांमार, और अब भारत में दो, एक बाईपास भी है चेन्नई और एक मुंबई, यहाँ पे सॉरी मुंबई होगा इसमें। तो ये आप इसका रूट देख देख सकते हैं, ये केबल का रूट है। यह सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड, म्यांमार और मुंबई यानी भारत को भी ये सम्मिलित करेगा। MIST एक अंतर्राष्ट्रीय सबमरीन केबल संचार नेटवर्क है। यह ऐसा नहीं कि इन्हीं देशों के द्वारा ही समर्थित है, यह अंतर्राष्ट्रीय सबमरीन केबल संचार नेटवर्क है। यह एशिया में सुरक्षित, मजबूत, किफ़ायती और विश्वसनीय टेलीकम्युनिकेशन सुविधाएं उपलब्ध करवाएगा। और इसका मुख्य रूट है तुआस, सिंगापुर के तुआस से, ये सिंगापुर के तुआस से मुंबई तक वाया चेन्नई। चेन्नई में भी एक लिंक दिया गया है ताकि भारत के दोनों क्षेत्रों में, ये जो दो इसके भारत के दोनों दोनों क्षेत्रों से इंटरनेट का प्रवाह बना रहे। मुंबई में तो पहले से भी बहुत सारे हैं।
जियो वगैरह अपने केबल सिस्टम लगाया हुआ है मुंबई क्षेत्र में। इसमें फाइबर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। अभी ऑप्टिक फाइबर टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसमें एक ग्लास का एक फाइबर, इसमें एक पतला ऐसे ग्लास का फाइबर सेल होता है। यहाँ से लेजर बीम, एक होता है लेजर इमीटर और एक होता है रिसेप्टर, ये एक्सेप्ट करता है, यहाँ पे रिसेप्टर एक्सेप्ट करता है, इमीटर यहाँ से लेजर किरण छोड़ता है। लेजर के रूप में इंफॉर्मेशन हम भेजते हैं और ये ऑप्टिक ऑप्टिक फाइबर के बीच में ये जब इसको लेजर से भेजते हैं तो यह यहाँ पे रिसीव हो जाता है। इसी के थ्रू इंटरनेट हम लोग चला रहे हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये एक ग्लास फाइबर होता है, ऑप्टिक ऑप्टिक ग्लास फाइबर होता है और इसमें लेजर जैसे ही हम यहाँ से इसको ट्रांसफ़र करते हैं तो ये रिसेप्टर के द्वारा बहुत तेज़ी से एक्सेप्ट कर लिया जाता है। इसको हम इसलिए ये टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा वाइबल है क्योंकि इसमें डेटा का संचरण बहुत तेज़ी से होता है और ये जो ग्लास फाइबर होता है यह कहीं भी इसमें ऐसे लेजर बीम सीधे ही चलती है, इसमें टकराती नहीं। अगर टकराती भी है तो भी ये बहुत तेज़ी से अपने रिसेप्टर तक पहुंच जाती है। आप इसमें रूट याद रखिएगा, मुंबई से सिंगापुर के लिए है, सिंगापुर का तुआस क्षेत्र है और भारत का मुंबई क्षेत्र, इन दोनों के बीच में लिंक यूज होगा MIST का। ये MIST Malaysia, Myanmar, India, Singapore transit. तीसरा है, लोकसभा ने भारतीय Antarctica विधेयक 2022 पारित किया है। भारतीय संसद ने Antarctica विधेयक 2022 पारित किया है। अब ये क्यों किया है? ताकि जो अंटार्कटिक क्षेत्र में जो भारतीय अनुसंधान है उनको हम घरेलू कानूनों के दायरे में ला सकें। अब इस विधेयक की विशेषताएं क्या हैं? यह Antarctica में बेहतर शोध कार्य और वहाँ के पर्यावरण सुरक्षा के लिए एक कोष के गठन की बात करता है यह विधेयक, और भारतीय न्याय क्षेत्र को अंटार्कटिका Antarctica तक बढ़ाने की बात कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ भारतीय न्याय क्षेत्र अंटार्कटिक Antarctica तक बढ़ाने का, कि अगर Antarctica संबंधी कोई भी भारतीय अभियान है तो उसको प्रभावित करने वाला कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वह भारतीय हो या कोई विदेशी हो, भारतीय अभियानों Antarctica सेक्टर में भारतीय अभियानों को प्रभावित करने वाला व्यक्ति इस कानून के दायरे में आएगा। ये जो विधेयक हम बनाए हैं Antarctica विधेयक 2022, इसके दायरे में वह व्यक्ति आएगा, चाहे वह भारतीय हो या विदेशी हो। Antarctica की प्राकृतिक अवस्थिति के लिए खतरा माने जाने वाले खनन जैसी गतिविधियों को प्रतिबंधित करता है यह विधेयक, और Antarctica संधि के लिए किसी भी अन्य पक्षकार की लिखित अनुमति के बिना भारतीय अभियान को भी यह प्रतिबंधित करता।
ये ध्यान रखिएगा कि अगर कोई अन्य पक्षकार, जैसे टोटल चौवन देश हैं इसके पक्षकार, Antarctica संधि में चौवन पक्षकार हैं, इनमें से किसी एक की अनुमति लेनी पड़ेगी अगर हमको वहाँ कोई भी अपना अभियान या रिसर्च काम करना है। अगर चौवन के चौवन देश नकार दे रहे हैं तो वहाँ पे भारतीय अभियान नहीं चलाया जा सकता। अब ये देख लेते हैं विधेयक का महत्व क्या है। Antarctica यात्रा या गतिविधियों को विनियमित और होने वाले विवादों के लिए मूलभूत नियम निर्धारित करता है। यह जो विधेयक है वह Antarctica यात्रा, जैसे कोई भी अगर Antarctica यात्रा कर रहा है भारत का आदमी या वहाँ पे कोई गतिविधि करना चाह रहा है तो उसको विनियमित करने के लिए और उसमें होने वाले भविष्य में जो भी विवाद होंगे उनके मूलभूत नियमों को निर्धारित करेगा यह विधेयक। और समुद्री जीव संसाधनों के दोहन को तथा मानव की मौजूदगी को रोकता है। यहाँ पे समुद्र, ये जो Antarctica है यहाँ पे समुद्री जीवों का दोहन व्यापक तौर पर नहीं किया जा सकता, इस पे रोक लगाता है। भारतीय शोधकर्ताओं के लिए यहाँ अन्वेषण का रास्ता खोलता है। आइए देख लेते हैं इसमें भारत के कौन-कौन से स्थल हैं। इसमें सबसे पहला स्थल है स्थल है दक्षिण गंगोत्री। ये आप इसको देख सकते हैं, दक्षिण गंगोत्री। यह उन्नीस सौ चौरासी चौरासी या तिरासी, सॉरी उन्नीस सौ तिरासी में इसे ओपन किया गया था, लेकिन अब यह क्लोज हो चुका है। यहाँ पे ये आप इसको देख सकते हैं, फिम्बुलसिन आई आइस शेल्फ है, यहाँ पे काफ़ी बर्फ़ वगैरह पिघल चुकी है। दूसरा है हमारा मैत्री, यह सिरमकर हिल्स पे अवस्थित है। आप ये देख सकते हैं मैत्री, यह सिरमकर हिल्स पर अवस्थित है। और हमारा एक तीसरा है जो भी मैत्री भी चल रहा है, लेकिन इसमें साइंटिस्ट लोग अब इतना इंटरेस्टेड नहीं हैं। अब जो हमारा एक स्टेशन जो चल रहा है वह है भारती। ये आप देख सकते हैं नाम इसका भारती, इसकी अवस्थिति ये है, ये है प्रिंसेस एलिजाबेथ लैंड के ईस्ट कॉर्नर पे भारती स्टेशन है। भा, ये भारत का है, यह लार्समन हिल्स पर अवस्थित है। भारतीय स्टेशन जो है वह लार्समन हिल्स पर अवस्थित है। अब इसमें और कौन-कौन सी चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट हो जाती हैं, जैसे ये एक विंसन मैसिफ है। विंसन मैसिफ यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है, सबसे ऊंची चोटी है <clears throat> Antarctica महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है विंसन मैसिफ। और आपको यहाँ पे ये जो पॉइंट दिख रहा है, यहाँ पे आपको वोत्सोक मिल जाएगा, वोत्सोक जो कि Russia का है। यह सबसे ठंडा पॉइंट है, वोत्सोक विश्व का सबसे ठंडी जगह है वोत्सोक। अब आप इसमें अमेंडसेन सी देख सकते हैं, ये पूछा जा सकता है। Weddell sea, Ronne ice shelf, Palm land, यहाँ पे गोल्ड भंडार पाए जाते हैं।
और Ross ice shelf, Ross ice shelf भी आप ये इसको ये इसकी कुछ लोकेशंस हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, जैसे विडल सी हो गया, रॉस आइस शेल्फ हो गया, अमंडसेन सी हो गया। अभी एक किसी सिविल सर्विस के एग्जाम में एक सी के बारे में पूछा भी गया था। इसमें टोटल चौवन पक्षकार देश हैं। भारत इसका उन्नीस सौ तिरासी से इसका हिस्सा है अंटार्कटिका संधि का। आइए हम देखते हैं हमारा आज का चौथा टॉपिक, रूस यूक्रेन खाद्य समझौता। यह क्या है? रूस यूक्रेन का युद्ध लगभग छः महीने से चल रहा है। रूस और यूक्रेन ने काला सागर में बंदरगाहों से अनाज के नियंत्रण को फिर से शुरू करने में सहमति व्यक्त की है और यह सहमति संयुक्त राष्ट्र और तुर्की के बीच हुए समझौते का एक हिस्सा है और इस समझौते में जहाज़ों की सुरक्षित आवाजाही सुनिश्चित की गई है। अब ये समझौते की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्यों? क्योंकि ये तुर्की एक बड़ा देश है जो ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी दोनों से लगता है। अगर अब रूस को कोई भी, ये रूस है, रूस को अगर कोई अपना व्यापार करना है तो यहीं से निकलना होगा, यूक्रेन को करना है तो यहीं से निकलना होगा। इस पे तुर्की आपत्ति कर रहा था, इसीलिए विश्व खाद्य संकट को दूर करने के लिए संयुक्त राष्ट्र और संयुक्त राष्ट्र संघ और तुर्की के बीच में समझौता किया गया। उसके बाद रूस और यूक्रेन अपना खाद्य सप्लाई पूरा कर सकेंगे। अब देखते हैं कि इसमें इस युद्ध का महत्व क्या है। सॉरी, इस युद्ध का नहीं, इस समझौते का महत्व। ये युद्ध के कारण काला सागर के बंदरगाहों पर लगभग 22 मिलियन टन अनाज और सूरजमुखी का तेल फंसा हुआ था। ब्लैक सी के जो बंदरगाह हैं यहाँ पे लगभग 22 मिलियन टन अनाज और सूरजमुखी का तेल फैला हुआ था, जो अब यूक्रेन निर्यात कर सकेगा और रूस उर्वरक निर्यात कर सकेगा। रूस उर्वरक निर्यात कर, कर सकेगा इस संधि के द्वारा। क्यों? क्योंकि रूस विश्व का अकेले तेरह परसेंट उत्पादक है, करता है रूस का, सॉरी उर्वरक का, उर्वरक का तेरह परसेंट उत्पादन अकेले रूस करता है। और विश्व की एक चौथाई गेहूं की आपूर्ति रू-, रूस और यूक्रेन दोनों मिलकर करते हैं। उसमें से बीस, लगभग बीस परसेंट रूस करता है निर्यात और यूक्रेन अस्सी परसेंट आपूर्ति करता है। और यूक्रेन विश्व का चौथा सबसे बड़ा मक्का निर्यातक है। ये तीनों पॉइंट आप याद रखिएगा। यूक्रेन चौथा सबसे बड़ा मक्का का निर्यातक है, सोलह परसेंट विश्व का करता है, और सबसे बड़ा सूरजमुखी तेल का निर्यातक है रू-, यूक्रेन। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है प्री के लिए। आइए देख लेते हैं ब्लैक सी के बारे में क्या एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक मिनट।
ब्लैक सी। अब ये ब्लैक सी की अवस्थिति देख सकते हैं। इससे आप, इससे कौन कौन से कंट्री की बाउंड्री लगती है? तुर्की, जॉर्जिया, रूस, यूक्रेन, रोमानिया, बुल्गारिया, और ये टर्की का ही भाग है। अब आप इसमें देख सकते हैं कि सी ऑफ एजोव और ब्लैक सी को जोड़ने वाला है केर्च जल डमरू मध्य। ये याद रखिएगा, केर्च जल डमरू मध्य सी ऑफ एजोव और ब्लैक ब्लैक सी को जोड़ने वाला है केर्च जल डमरू मध्य, और यह Russia और यूक्रेन को भी जोड़ने वाला है केर्च जल डमरू मध्य। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है केर्च जल डमरू मध्य। दूसरा आपको इसमें कौन सा स्ट्रेट याद रखना है? बास्फोरस स्ट्रेट। बास्फोरस स्ट्रेट यह सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को जोड़ता है। Bosphorus strait sea of Marmara और ब्लैक सी को जोड़ता है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को जोड़ता है बास्फोरस स्ट्रेट। और सी ऑफ मरमरा और एजियन सी को जोड़ता है डार्ड डार्डेनेल जल संधि। डार्डेनेल जल संधि sea of sorry sea of Marmara और एजियन सी को जोड़ता है डार्डेनेल जल संधि। ये आपको तीन चीज़ जरूर याद रखना है। केर्च जल डमरू मध्य, ये इसकी अवस्थिति कहाँ है, किस जल किस जल निकाय को जोड़ रहा है, बास्फोरस स्ट्रेट की अवस्थिति और डार्डनेल जल संधि की अवस्थिति। क्यों? क्योंकि अगर ब्लैक सी से कोई भी व्यापार करना है, ब्लैक सी में आना है, तो ब्लैक सी में आने के लिए आपको ब्लैक सी से आपको मेडिटेरेनियन सी में जब तक आप नहीं आएंगे तब तक आपका शेष विश्व के साथ संपर्क नहीं हो सकता। इसीलिए ये जो स्ट्रेट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, डार्डनेल जल संधि, बास्फोरस स्ट्रेट और केर्च जल डमरू मध्य। आज हमारे टॉपिक यहीं तक थे। वीडियो कैसा लगा, टॉपिक कैसे हैं, कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching.